नमस्कार दूस्तों डेली नीज में आपका स्वागता लागडाउन के बाद 4 माई से चलने लगीगी देल काडियां कल की बैठक में हो सकता है ये फैसला देश में कोरोना वाइरस में हमारी से रुख थाम के लिए देश में बिते 25 मार्च से लागू लागडाउन को आगे माप्त हो जाएगा इसके साथ ही चार माई के सारवजिनिक परिवहनों का परवाली समेत रेल गाडियां और परिचालन दोभारा सुरू हो जाएगा फिर से इसे आगे बढ़ाया जाएगा देश में रेल गाडियां की परिचालन को देखते हुए बुद्वार यानि 29 अप् वाली अहां बैठक में लागडाउन के बाद इस्थित को देखते हुए रेल गाडियां की परिचालन को देखकर चर्चा हो सकती है संभावना यह है कि इसके जरीए भी की जा सकती है कि कोरोना वाइरस माहमारी के खौफ से बीच रेल गाडियां की तरह परिचालन ब्रिवि लगा रखी थी इसके साथ ही लागडाउन के वल जरुस्त समानों को चिकत्सा उपकरोन को अपोर्ती के लिए देखा गया था मालज का परिचालन किया जा रहा था इसके साथ ही कोरोना संकर्मन को को रोक थाम के लिए शरकार ने 3 माहीं तक देश में लागडाउन रखी लेकिन केंद्र सरकार ने पहले ही ग्रामेड को इलाकों में आर्थिक गतिवीदियां को चरणबंद तरीके से सुरू करने के लिए इसमें कुछ धील भी रखी गई थी आसमान में दिखे यूएफ फो कि अमेरिका ने जारी किया वीडियो नौ सेना ने किया यह कैप्चर अमेरिके में फेंटागम अधिकारिक तरह से कुल वीडियो जारी किया जाते हैं जिसमें आस्मान से आग्यात युए शुफो दिखाई दी जिसके वीडियो समने आने आई थी दुनिया में चौक गई इस तरह से वीडियो के अमेरिकी इस नौ सेना ने पाइलेटों के द्वारा जारी किया गया था जिसमें कथिक तोर पर आग्या थावाई यान दिख रहा था जैसे की जो वीडियो जारी किये गये थे वहां 2004 से 2015 में जैसे परिछण में उडाने के लिए दौरान वीडियो सेंसर तक्निकी विखे जरिये पाइलेटों के आसमान को कैप्चर किया था इसके बाद लिए अमेरिका नौ सेना वास्तविक रूप से अधिकारिक तोर पर स्वि देपार्टमेंट आफ डिफेंस इन तीन आग्याद वीडियो में जारी किये गये नौ सेना ने अधिक्तम अधिक्रित किया था रक्षविभाग वक्ता में सुसाम गफ बताय गया था कि वीडियो नौ नमबद दोजार चार में गया था जबकि दो वीडियो जनवरी 2015 में कै जैसात dulu को आधिनिक तौर पर मोजुद थे तीन माई के बाद देश में आदे इसो में फक्ति है लागडाउन आपके साहर में भी मिल सकती है चूट तीन माई के बाद लागडाउन भारत में आदे इससे में फट जाएगी दोस्तों प्रदान मंतरी नरेजन मोदी दोरा तर अद्धानमंत्री नरें्दमोदी मुखे मंतरियों के राजी तीन हिस्षों में बाठनी को कहा है इसमें पहला हिस्षा हाट स्पॉट द्वारा कुरोना वाइरस लागुराएंगा दूसरे ऑर इंज जहां पर कुरोना वारस के प्रकुप थोड़ा कम है वहां पर लोगों को ल जैसे दो सब्त का इस्तमाल किया जैसे कि दर असल कोरोना महामारी से निवटने के लिए सरकार ने दोस्तों भारत में जैसे जी ले तीन भागों में हार्टी स्पोर्ट के रेड जोन नानिस्ट ऑप औरेंज ग्रीन जोन में बाटा गया था 15 अप्राहिल को कोरोना वाइरस के संकर्मन में हर्टी स्पोर्ट में 170 जीलों में लिस्ट जारी की थी जिसमें से 735 जीलों में आनि 359 प्रसेंट कोरोना संकर्मन नहीं है ऐसे में अगर आज पिया मोधी मुख्यमन्तरियों के बीच बात्चित की तो मारे देश में आधे आने 49 परसेंट लागडाउन हट सकता है क्योंकि यहां के लोग कुरोना में संकर्ट से खत्रे से बाहर आगा वीडियो कुछ लगती हो तो लाइक के मेंटा सेर करना ना बू अजय के लो लगता बात्तरियों के लागपा से अने ना लागवाने के लागवावावावावावावावावावावा।